हेलो बच्चों, कैसे हैं बच्चों? आज हम पढ़ेंगे respiratory system of Balanoglossus. Last lecture में हमने इसके डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में डिटेल में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे respiratory system of Balanoglossus. Respiratory system of Balanoglossus में हम देखेंगे कौन से कौन से रिस्पायरेटरी ऑर्गन हैं जो Balanoglossus के रिस्पायरेशन में हेल्प कर रहे हैं और मैकेनिज्म ऑफ रिस्पायरेशन क्या है। ठीक है बच्चों, देखिए रिस्पायरेटरी सिस्टम को स्टार्ट करने से पहले हमने आपको एक चीज़ डाइजेस्टिव सिस्टम में बताया था। हमने आपको बताया था जो इनका फायरिंग्स है वो दो ना दो भागों में डिवाइड था। एक डॉर्सल, डॉर्सल था वो रिस्पायरेटरी पोर्शन था और वेंट्रल क्या था, डाइजेस्टिव पोर्शन था। ये आपको याद है। हमने आपको डॉर्सल रिस्पायरेटरी पोर्शन या फिर ब्रांकियल पोर्शन में दिखाया था। यहाँ पे गिल स्लिट्स था, ऐसे थे ना गिल स्लिट्स, और यहाँ पे गिल बार था। ये चीज़ आपको माइंड में ध्यान में रखना है। तो आइए फिर देखते हैं हम। The respiratory apparatus of Balanoglossus comprises, जो Balanoglossus का रिस्पायरेटरी ऑर्गन है उसमें क्या क्या है देखिए, क्या क्या है। Branchial portion of pharynx bearing gill slits, branchial portion of pharynx bearing gill slits, इससे आप वेल परिचित हैं। और सेकंड क्या है, the branchial sac that open out through gill pore. ठीक है, इन स्ट्रक्चर को हम एक बार आपको फिर से दिखा दे रहे हैं, आपको ध्यान में आ जाएगा कि हाँ दी क्या बता रही हैं। ठीक है, देखिए ये हमने आपको बताया था, ये माउथ था इनका ना, माउथ ओपन हो रहा है बकल कैविटी में, बकल कैविटी ये फेरिंग्स है। ठीक है, फेरिंग्स था, फेरिंग्स क्या है भैया, ट्रंक रीजन में फेरिंग्स प्रेजेंट है। हमने बताया था एक पैराब्रांकियल रिज है या लेटरल फोल्ड कह लीजिए, वो फेरिंग्स को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है ना। ऊपर वाला था डार्सल, यहाँ देखिए डार्सल पोर्शन ऑफ फेरिंग्स, और नीचे वाला जो था वो था आपका वेंट्रल, सॉरी जो है डाइजेस्टिव पोर्शन ऑफ फेरिंग्स। तो ऊपर वाला डार्सल पोर्शन ऑफ रिस्पायरेशन या फिर ब्रांकियल पोर्शन का लीजिए, ब्रांकियल पोर्शन ऑफ फेरिंग्स जो जो डार्सल था, ये है आपका डाइजेस्टिव पोर्शन ऑफ फेरिंग्स। तो ब्रांकियल पोर्शन ऑफ फेरिंग्स का ही रिस्पायरेशन में रोल है। इस पोर्शन जो डाइजेस्टिव पोर्शन है इसके बारे में हमने आपको बता दिया है। तो ब्रांकियल पोर्शन ऑफ फेरिंग्स में देखिए ये जो डार्सल रिज के द्वारा दो भागों में डिवाइड हो रहा है, यहीं पे देखिए ये है गिल स्लिट्स, ये यू शेप्ड देख रहे हैं गिल स्लिट्स है, है ना, गिल स्लिट्स है ना। और यहाँ इनका गिल पोर होगा जो कि बाहर के इनके ओपनिंग होगी। और गिल स्लिट्स को जो बीच बीच में ये देखिए, मान लीजिए ये गिल स्लिट्स है ना, और इसी बीच बीच में ये देखिए ये है टंग बार, क्या है बच्चा, टंग बार है ये गिल स्लिट्स में। और बीच बीच में गिल के गिल स्लिट्स के बीच में होगा गिल सेप्टम, ठीक है, गिल स्लिट्स के बीच में होगा गिल सेप्टम। और यहाँ पे जो ये यहाँ पे ये है टंग बार, क्या बच्चा, टंग बार, तो इतना स्ट्रक्चर आपको पता हो गया। हमने जैसे जैसा कि हमने बताया ये स्ट्रक्चर जिसको जो याद रखेंगे उनको digestive system, respiratory system, excretory system, blood vascular system और नर्वस सिस्टम समझने में आसानी हुआ, क्योंकि यही फिगर मैं बार बार आपको दिखाऊंगी और जो भी अदर फिगर है उसको भी दिखाऊंगी। इतना आपको पता हो गया। तो देखिए जो इनका ये respiratory system है, यहाँ पे दो स्ट्रक्चर हैं, जो गिल स्लिट्स है जो ब्रांकियल पोर्शन ऑफ फेरिंग्स में है जहाँ पे गिल स्लिट प्रेजेंट है, और जो ब्रांकियल सैक है दैट ओपन आउटसाइड तो गिल पोर। ये ब्रांकियल सैक है, गिल स्लिट्स ही ब्रांकियल सैक में प्रेजेंट है। ब्रांकियल सैक ही बाहर के साइड, बाहर के साइड गिल पोर से बाहर ओपन हो रहा है, ठीक है। तो आपको गिल स्लिट्स और ब्रांकियल सैक, ये गिल स्लिट्स और ब्रांकियल सैक दो चीज़ आपको याद रखना है। अब हम पहला देखेंगे ब्रांकियल फेरिंग्स। ब्रांकियल फेरिंग्स क्या है? Two lateral longitudinal parabranchial ridge divide the pharyngeal cavity into ventral digestive portion and dorsal respiratory branchial portion. ये देखिए, जैसे ये है इनका फेरिंग्स, फेरिंग्स है, बीच में देखिए, ये देखिए, ये क्या है, ये है, ये क्या है, पैराब्रांकियल रिज है, पैरा, ये क्या कर रहा है, ये जो फेरिंग्स को दो पोर्शन में, ये डोर्सल ब्रांकियल या फिर रिस्पायरेटरी पोर्शन हो गया और वेंट्रल डाइजेस्टिव पोर्शन हो गया, दो पार्ट में डिवाइड हो रही है। इसी जो इनका डोर्सल पोर्शन है उसी में यहाँ पे गिल स्लिट्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। ये है टंग बार है और बीच बीच में यहाँ पे, और ये आगे क्या हो रहा है, ब्रांकियल सैक में ओपन हो रहा है, जो बाहर की तरफ, जो बाहर एक माइन्यूट ओपनिंग के द्वारा ओपन हो रहा है, इसी को बोला जा रहा है गिल पोर। तो ये इनके ब्रांकियल सैक और जो ब्रांकियल पोर्शन है उसका स्ट्रक्चर हो गया। जो ब्रांकियल पोर्शन है परफोरेटेड बाय गिल स्लिट्स, वो गिल स्लिट्स के द्वारा परफोरेट है, ठीक है। To start development a gill slits is a broad oval slit. जब डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ होता है तो गिल स्लिट्स ओवल होता है। Later a hollow projection of dorsal pharyngeal wall called tongue bar bar grow into the gill slits. ये क्या होता है, टंग बार गिल स्लिट्स में ग्रो ग्रो करता है, जो इसको गिल स्लिट्स को यू शेप में बना देता है कि बीच में इनका टंग बार है। टंग देखिए स्टार्टिंग में तो ये ओवल होता है, लेटर क्या होता है, टंग बार बीच में ग्रो कर जाता है, जिसके कारण गिल स्लिट्स क्या होता है, ये यू शेप्ड का हो जाता है, ठीक है।
Gill septa between two adjacent gill slits, दो एडजेसेंट गिल स्लिट्स के बीच में गिल सेप्टा होता है, ठीक। Tongue bar and septa supported by M shaped rod, जो टंग बार और गिल स्लिट्स सॉरी सेप्टा है गिल स्लिट्स का, वो एम शेप्ड रॉड के द्वारा सपोर्ट किए जाते हैं। Gill slits are richly lined by cilia, जो गिल स्लिट्स है वो सीलिया के द्वारा लाइंड होता है, ठीक है। यहीं यहीं पे ओपनिंग होगा गिल पोर का। ओके बच्चा, अब देखिए ब्रोंकियल सैक क्या है। गिल, अच्छा एक बार फिर फिगर देखिए आप, देखिए ये फायरिंजियल वॉल है, ये फायरिंजियल वॉल है, ये फायरिंजियल वॉल फायरिंग का पोर्शन है। हम डाइजेस्टिव पोर्शन आपको नहीं दिखा रहे हैं, बस ब्रांकियल पोर्शन दिखा रहे हैं, ठीक है। नीचे यहाँ पे इनका होगा डाइजेस्टिव पोर्शन, उसको हम नहीं दिखा रहे हैं। ओके बच्चा, देखिए ये गिल पोर है, गिल पोर के द्वारा वाटर जो बाहर जाएगा। देखिए यहाँ पे देखिए ये ब्रांकियल सैक है, ठीक है, ब्रांकियल सैक है, ये सब ब्रांकियल सैक है, ये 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 ब्रांकियल सैक है। यहाँ जब स्टार्टिंग से देखिए आप, देखिए वाटर के द्वारा फायरिंग से पानी आ रहा था, आपने देखा ना, फायरिंग्स में पानी आया, तो फायरिंग्स में वाटर आया तो आप देख रहे हैं जो ये गिल पोर है, ये गिल पोर है ना, देखिए सॉरी, जो ये गिल स्लिट्स है उसमें पोर होता है, उसमें वाटर यहाँ पे जाके गिल स्लिट्स को बात कर रहा है, ठीक है। और ये है इनका पहले स्ट्रक्चर देखिए आप लोग, ये बीच बीच में टंग बार है ना, टंग बार है, और ये स्केलेटल रॉड है, यहाँ पे स्केलेटल रॉड है, और ये गिल को डिवाइड करने के लिए गिल सेप्टा है, और ये आपका यू शेप्ड जो ब्लैक ब्लैक है ये है इनका गिल स्लिट्स। तो ये है इनका गिल स्लिट्स, ये गिल स्लिट्स है ना, ये गिल स्लिट्स है, और गिल स्लिट्स के बीच बीच में ये हो गया गिल सेप्टा, ये हो गया गिल सेप्टा ना, गिल सेप्टा हो गया, और ये है इनका टंग बार, ठीक है ना। और ये देखिए ये गिल आ, गिल जो सेप्टा वगैरह जो गिल है ये बाहर वाटर ब्रांकियल सैक में जाता है, और ब्रांकियल सैक के द्वारा गिल पोर के द्वारा पानी बाहर जा रहा है, ठीक है। ये हो गया आपके जो स्ट्रक्चर है उनके बारे में, ठीक है। तो ब्रांकियल सैक के बारे में देखिए, gill slits do not open directly outside but open into gill pouches called. Gill slit direct बाहर नहीं ओपन होते हैं, बल्कि ये होते हैं gill pouch called branchial sac which lie into body wall and pharynx, जो कि बॉडी वॉल और फेरिंग्स में लाई करते हैं। Branchial sac open outside by gill pore, branchial sac gill pore के द्वारा ओपन होते हैं बाहर की तरफ, ठीक है। अब देखिए मैकेनिज्म ऑफ रिस्पायरेशन क्या है। Lateral cilia of gill set up a food cum respiratory water current. हमने बताया जो वाटर करंट है इनका रिस्पायरेशन में और डाइजेशन में भी रोल करता है। तो गिल की जो लेटरल सीलिया है वो वाटर करंट को सेटअप करती है, जो कि जिससे वाटर माउथ से बकल कैविटी, बकल कैविटी से फेरिंग्स में आता है, ठीक है। तो देखिए करंट ऑफ वाटर सेटअप हो गया। It enter the pharynx through mouth, then passes through gill slits into the branchial sac. अब इसके बाद जब फायरिंग्स में आया, फायरिंग्स में ही गिल स्लिट्स हैं, गिल स्लिट्स के द्वारा ये ब्रांकियल सैक में पानी पहुंच जाता है, ठीक है। Finally leave through the gill pore, और पानी बाहर गिल पोर के द्वारा बाहर निकल जाता है। देखिए वाटर करंट माउथ के द्वारा बकल कैविटी में आया, बकल कैविटी से फायरिंग्स में, फायरिंग्स से ब्रांकियल सैक में गया, ब्रांकियल सैक से गिल स्लिट्स में, गिल स्लिट्स को डुबो रहा है, गिल स्लिट्स से पानी ब्रांकियल सैक में गया ना, सॉरी ब्रांकियल सैक में गया, ब्रांकियल सैक के द्वारा गिल पोर से पानी बाहर आ गया, पानी बाहर चला गया, उसका काम हो गया। अब देखिए टंग बार जो है are highly vascular and participate in gaseous exchange. जो टंग बार है इसमें वो हाईली वैस्कुलर होता है, जब पानी यहाँ पे आता है वहीं ये गैसियस एक्सचेंज कर लेता है डिफ्यूजन के द्वारा, ठीक है। क्या होता है, the blood of their capillary network takes up the O two and dissolve in H two O. जो पानी में dissolve H two O, sorry H two O में डिजॉल्व जो ओ टू होता है, जो ब्लड कैपिलरी होती हैं गिल बार टंग बार का, वो ले लेती हैं और सी ओ टू को रिलीज कर देती हैं, तो पानी आया, उसका काम हो गया, ठीक है। तो आइए मैकेनिज्म हम दिखा देते हैं आपको, इससे ही मैं सही से दिखा पाएंगे, ठीक है। देखिए देखिए बच्चा, ये देखिए, ये हो गया आपका ब्रांक वो रिस्पायरेटरी पोर्शन या फिर कह लीजिए ब्रांकियल पोर्शन ऑफ फेरिंग्स। ये फेरिंजियल वॉल है, इसी में ये गिल स्लिट्स हैं आपके, ये गिल स्लिट्स हैं, और गिल स्लिट्स को डिवाइड करने के लिए क्या है, गिल सेप्टम है, ठीक है, और बीच में ये टंग बार है। अब देखिए जो बकल कैविटी से वाटर आ गया किसमें, फेरिंजियल रीजन में, ये फेरिंजियल रीजन में पानी आ गया, पानी यहाँ यहाँ पहुँचा, तो गिल स्लिट से पानी, अ, जा-, जाते हुए आ गया आपका ब्रांकियल सैक से, ब्रांकियल सैक से वाटर चला गया यहाँ पे, गिल पोर से पानी बाहर निकल गया। अब देखिए जब पानी यहाँ पे टंग बार पे आ रहा है ना, तो टंग बार हाईली वेस्कुलर है, यहाँ पे हाँ जो कैपिलरीज हैं, कैपिलरीज होती हैं, यहाँ पे क्या हो गया, सी ओ टू को एक्सेप्ट कर, सॉरी ओ टू को एक्सेप्ट कर लिए और सी ओ टू को यहाँ पे रिलीज कर दिए, ठीक है। ये हो गया इनका गैसियस एक्सचेंज, यही है इनका रिस्पायरेशन। और स्ट्रक्चर यहाँ पे हमने आपको दिखाया है, यहाँ पे देखिए ये है इनका कॉलर सिलोम, ये कैनाल, कैनाल कॉलर कैनाल है ये, और यहाँ पे फर्स्ट गिल पोर है जिससे पानी बाहर निकल रहा है, ठीक है। ये ट्रंक सिलोम है, ये सेकेंड गिल पोर है, ये स्केलेटल रॉड है ना। अब देखिए ब्रांकियल सैक ये है, ब्रांकियल सैक है, ब्रांकियल सैक है, ये गिल पोर वगैरह है, ये गिल स्लिट्स है, ये कॉलर है ना, और ये है गिल सेप्टम, ठीक। और ये है इनका टंग बार, ये टंग बार है, सीलोम ऑफ टंग बार भी, सीलोम टंग बार में सीलोम भी है। तो ये ओवरऑल इनके रिस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में बच्चा हम लोग पढ़ेंगे blood vascular system of Balanoglossus. तो बच्चा थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में ब्लड वेस्कुलर सिस्टम।